हेलो वेलकम बैक, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Golden Bizz की इस खास वीडियो में। जी हाँ, पिछले कई दिनों से सोने और चांदी की कीमतों में उतार चढ़ाव देखा जा रहा है, लेकिन आज दोनों कीमती धातुओं में बड़ा बदलाव देखने को मिला है। और इसी के साथ में कमोडिटी बाजार के कारोबारियों ने भी सोने और चांदी को लेकर बड़ी खबर दे दी है। आने वाले समय में सोने का भाव क्या होगा, इसको लेकर यहाँ पर बड़ी खबर है। तो चलिए शुरू करते हुए जान लेते हैं आज की तीन बड़ी खबरों के बारे में। चलिए तो पहली बड़ी खबर है कि लॉन्च होते ही जियो मार्ट ने विदेशी कंपनियों को पछाड़ दिया, विदेशी कंपनियों को मिलेगा तगड़ा झटका। जी हाँ, भारतीय भाषा में ई कॉमर्स मार्केट का कब्जा विदेशी कंपनियों के हाथ में है, लेकिन ऐसे में मार्च के अंतिम दिनों में भारतीय कंपनी जियो ने ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर कदम रख दिया है। आपको बता दें कि जियो मार्ट ने आखिरी कई उपलब्धियां हासिल कर दी है। दरअसल जियो मार्ट पर आप ग्रोसरी से लेकर फल सब्जी मंगवा सकते हो, लेकिन हाल ही में जियो मार्ट एप्लीकेशन लॉन्च होने के तुरंत बाद टॉप टेन की लिस्ट में शामिल हो चुकी है। वही जियो मार्ट के सीईओ यानी कि मुकेश अंबानी का कहना है कि जियो मार्ट से देश के किसानों को काफी फायदा होगा, क्योंकि जो सब्जियां और फल ऑर्डर होंगे वह सीधे तौर पर खेतों से आएंगे, यानी कि कोई भी ब्रोकर नहीं होगा, जिससे कि किसानों को काफी फायदा होगा। और इतना ही नहीं बल्कि किराना स्टोर को भी काफी फायदा होगा। चलिए तो इसी के साथ में बड़ी खबर है कि भारत सरकार ने किया बड़ा ऐलान, चीन की फोन और दवा कंपनियों को होगा भारी नुकसान। जी हाँ, भारत सरकार ने चीनी कंपनियों को बहुत ही बड़ा झटका दे दिया। आपको बता दें कि चीन भारत में ही अपना कारोबार करके पैसा कमाता है और भारत को ही हेकड़ी दिखाता है, लेकिन अब चीनी कंपनियों को भारी नुकसान होने वाला है। हाल ही में चीन ने बेबुनियाद विवाद खड़ा करके अपने ही पांव पर कुल्हाड़ी मार दी है। भारत ने चीन को कई मोर्चों पर कड़ा झटका दे दिया है। ऐसे में अब चीनी कंपनियों को बड़ा झटका लगने वाला है। आपको बता दें कि सरकार ने चीनी कंपनियों जो चीन से भारत में अपना कारोबार चलाती है उनके लिए नियम सख्त कर दिए हैं, यानी कि ओप्पो, वीवो जैसी कई सारी चीनी कंपनियां भारत में आकर अरबों का पैसा कमाती है, उनको बहुत ही बड़ा झटका लगेगा। वैसे आपको यह भी बता दें कि भारतीय कंपनी रिलायंस जियो और अमेरिकी कंपनी गूगल और फेसबुक के साथ में हाथ मिला दिया, जिसके बाद अब जियो दुनिया का सबसे सस्ता 5G smartphone launch करने वाली है। इस ऐलान के बाद चीनी कंपनियों की नींद उड़ चुकी है। अब चीनी कंपनियों को भारतीय बाजार से कड़ा झटका लगेगा। वही देश में चीन के खिलाफ में बहिष्कार तेजी से जारी है। ऐसे में चीन को भारी झटका लग सकता है। अगर आप भी भारत को तेजी से उभरता हुआ देश बनाना चाहते हो तो नीचे जय हिंद वंदे मातरम जरूर लिखे और चीनी कंपनियों का बहिष्कार करें। चलिए तो अगली बड़ी खबर है कि अंतर्राष्ट्रीय भाषा में तेजी से दोनों कीमती धातु में आया भारी बदलाव। जानिए क्या है आज सोने चांदी का भाव। जी हाँ, जैसा कि आप सभी लोग जानते हो कि पिछले कुछ दिनों से लगातार दोनों कीमती धातुओं में यानी कि सोने और चांदी की कीमतों में भारी तेजी देखी गई। वही कमोडिटी बाजार के कारोबारियों की माने तो उनका कहना है कि अंतर्राष्ट्रीय भाषा में तेजी की वजह से दोनों कीमती धातुओं में तेजी देखी गई है। और इतना ही नहीं बल्कि अमेरिका और चीन के बीच में तनाव गहराने से दोनों कीमती धातुओं में भारी तेजी देखी गई है। वही अगर कीमतों की बात करें तो आज चांदी के भाव में एक सौ पचास रुपए की तेजी देखी गई, जिसके बाद चांदी का भाव इकसठ हजार दो सौ रुपए प्रति किलोग्राम पर पहुंच चुकी है। वही सोने की कीमतों की बात करें तो आज सोने के भाव में चार सौ रुपए तक की तेजी देखी गई, जिसके बाद 22 कैरेट सोने का भाव इक्यावन हजार एक सौ पचास रुपए प्रति 10 ग्राम पर पहुंच चुका है। आपको बता दें कि दोनों कीमती धातुओं में तेजी देखी गई है। कारोबारियों की माने तो उनका कहना है कि आने वाले दिनों में तेजी देखी जा सकती है। दोनों कीमती धातुओं में भारी तेजी आने की संभावना है। ऐसे में अगर आप सोने और चांदी की खरीदारी करने वाले हो तो गिरावट पर ही खरीदारी करें। हालांकि सोने और चांदी की कीमतों पर अनिश्चितता बनी हुई है, यानी कि दोनों कीमती धातुओं में भारी उतार चढ़ाव देखा जा सकता है। अगर आप भी रोजाना सोने और चांदी के भावों को जानना चाहते हो तो आप Golden Bizz को सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि हम यहाँ पर रोजाना सोने और चांदी की खबरें और भाव देते रहते हैं।